हेलो चिल्ड्रन, आज हम आपको हिंदी व्याकरण में वाच्य के विषय में बताने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं। वाच्य को हम लोग स्पीच भी कहते हैं। तो आइए चलते हैं वाच्य के विषय में जाने। सबसे पहले जाने कि वाच्य का शाब्दिक अर्थ क्या है। तो वाच्य का शाब्दिक अर्थ होता है बोलने योग्य बातें या जो बोलने का विषय है हो या विषय है उसे ही वाच्य कहते हैं। लेकिन अब उसकी परिभाषा को जाने। क्रिया के जिस रूप से यह ज्ञात हो कि किसी भी वाक्य में यानी किसी भी सेंटेंस में क्रिया द्वारा प्रतिपादित, यानी जो क्रिया किया जा रहा है उसके द्वारा जो प्रतिपादित नियम है, यानी बनाया गया नियम है अथवा विधान है, का विषय जो होगा क्या होगा? कर्ता के अनुसार होगा अथवा कर्म के अनुसार होगा अथवा उसके भाव के अनुसार होगा, उसे ही वाच्य कहते हैं। तो आइए चलते हैं उदाहरण से जान लें। मोहन पढ़ता है, मोहन से पढ़ा नहीं जाता, मोहन से सत्य बोला जाता है। इस तीनों उदाहरण में तीन उदाहरण हैं और तीन तरह के हैं। तो पहले उदाहरण में मोहन पढ़ता है, इसमें मोहन करता है, जो अपना क्रिया अथवा कर्ता के अनुसार है, यानी क्रिया जो हो रही है किसके अनुसार? तो मोहन के अनुसार हो रही है। आगे चलते हैं दूसरे उदाहरण में, मोहन से पढ़ा नहीं जाता, इसमें जो क्रिया है सब क्रिया शब्दों में भाव ही प्रधान है, यानी क्रिया के शब्दों में किसकी प्रधानता है? तो भाव की प्रधानता है, क्योंकि कर्ता का भाव पढ़ने जैसा नहीं है। तीसरे उदाहरण में मोहन से सत्य बोला जाता है, इस उदाहरण में किसकी प्रधानता है? तो कर्म की प्रधानता है, जिसमें क्रिया जो हो रही है वह किसके अनुसार हो रही है? कर्म के अनुसार, यानी कर्म क्या है? सत्य बोलना, जो कि लिंग और वचन कर्म के अनुसार है। आइए अब चलते हैं वाच्य के भेद के विषय के बारे में जानें। वाच्य के निम्नलिखित तीन भेद हैं, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य, भाववाच्य। अब आइए जानें कि कर्तृवाच्य किसे कहते हैं या उसकी परिभाषा क्या होती है। क्रिया का वह रूप जिससे वाक्य के उद्देश्य का बोध हो, उद्देश्य का बोध हो, उसे कर्तरीवाच्य कहते हैं। इसमें क्रिया के लिंग, वचन, कर्ता के अनुसार होते हैं। उदाहरण के तौर पर जान लें, बच्चा खेलता है। उद्देश्य इसमें क्या है? बच्चा और खेलता है। बच्चे का उद्देश्य क्या है? खेलना। तो घोड़ा दौड़ता है, बच्चे पुस्तकें पढ़ते हैं। दिए गए उदाहरण में बच्चा, घोड़ा और बच्चे क्या है? ये कर्ता है। दिए गए वाक्यों में कर्ता की प्रधानता है, जिसमें क्रिया खेलता है, दौड़ता है, पढ़ते हैं, जो सब कर्ता के अनुसार है। इसलिए खेलता है, दौड़ता है, पढ़ते हैं, क्या है? कर्तरीवाच्य है। आइए अब चलते हैं कर्मवाच्य की परिभाषा के बारे में जानें। जिस वाक्य में क्रिया जो हो रही है किसके अनुसार हो रही है? तो कर्म के अनुसार, अथवा वाक्य में कर्म की प्रधानता हो, यानी सेंटेंस में किसकी प्रधानता हो? कर्म की प्रधानता, उसे कर्मवाच्य कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, पुस्तक मेरे द्वारा पढ़ी गई, मोहन से पुस्तक पढ़ी जाती है। तो दिए गए उदाहरण की क्रियाओं में क्या है कि कर्म की प्रधानता है, जिसमें मोहन और मेरे द्वारा किए गए क्रिया में पढ़ने यानी कर्म की प्रधानता को बताता है। इसलिए यह उदाहरण क्या है? कर्मवाच्य का है। आइए चलते हैं भाववाच्य की परिभाषा जानें। क्रिया का वह रूप जिससे वाक्य का उद्देश्य, वाक्य का उद्देश्य क्या है? केवल भाव को ही व्यक्त करना होता है अथवा भाव की प्रधानता होती है, उसे भाववाच्य कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, मुझसे खाया नहीं जाता, पूनम से लिखा नहीं जाता। इसमें मुझसे का क्या भाव है? यानी कोई भी अननोन पर्सन है, उसका भाव क्या है कि उससे खाया नहीं जाता है। इस उदाहरण में पूनम से लिखा नहीं जाता, तो इस उदाहरण में भाव क्या है कि पूनम के द्वारा लिखा नहीं जा रहा है किसी भी कारण से, तो भाव है ये। तो आइए चलते हैं, पंकज से खेला नहीं जाता, इसमें भी भाव क्या है कर्ता का, क्या उससे खेला नहीं जाता है। उपरोक्त लिखे उदाहरणों में खाया नहीं जाता, लिखा नहीं जाता, खेला नहीं जाता आदि क्रिया शब्दों में नहीं करने का भाव की प्रधानता है, इसलिए ये सभी क्या है? क्रिया शब्द भाववाच्य का है। आइए आगे चलें, क्रिया का प्रयोग, कि क्रिया का प्रयोग किस तरह होता है। तो क्रिया का प्रयोग लिंग के हिसाब से, वचन के हिसाब से तथा पुरुष कर्ता के अनुसार होता है, कभी कर्म के अनुसार और कभी भाव के अनुसार होता है। तो इस प्रकार क्रिया का प्रयोग तीन प्रकार से होता है, कर्ता के अनुसार, कर्म के अनुसार और भाव के अनुसार जो होता है तो कर्ता के अनुसार होने से कर्तरी प्रयोग कहते हैं, कर्म के हिसाब से होने से कर्मणि प्रयोग कहते हैं और भाव के हिसाब से होने से भावे प्रयोग कहते हैं। तो आइए अब चलें कर्तरी प्रयोग की परिभाषा के बारे में जान लें। जब क्रिया का लिंग, वचन तथा पुरुष कर्ता के अनुसार होता है, किसके अनुसार होता है ये तीनों चीज? तो कर्ता के अनुसार होता है तो उसे कर्तरी प्रयोग कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, सीता आपको पत्र लिखेगी, लड़के प्रातः घूमने जाते हैं। यह दोनों वाक्यों में जो है पत्र लिखने का काम सीता के द्वारा और घूमने का काम लड़के द्वारा किया जा रहा है, जिसमें जिसमें सीता और लड़के यानी कर्ता की प्रधानता है। किसकी प्रधानता है? घूमने का काम कौन कर रहा है? लड़का कर रहा है। पत्र लिखने का काम कौन कर रहा है? तो सीता कर रही है। इसलिए इसमें कर्ता की प्रधानता है और यह उदाहरण जो है कर्तरी प्रयोग का है। आइए अब चलते हैं कर्मणि प्रयोग की परिभाषा जानें। जब क्रिया का लिंग, वचन तथा पुरुष किसके अनुसार होगा? तो कर्मणि प्रयोग में कर्म के अनुसार होता है, तो उसे कर्मणि प्रयोग कहते हैं। आइए उदाहरण से समझ लें। सीता के द्वारा पुस्तक पढ़ी गई, मोहन के द्वारा गीत गाए गए। इस दोनों वाक्यों में पुस्तक पढ़ने की क्रिया और गीत गाने की क्रिया सीता और मोहन के द्वारा संपादित हुआ, जिसमें कर्म दोनों के द्वारा किया गया। इसलिए यह जो है क्या है? कर्मणि प्रयोग की परिभाषा है। अब आइए चलते हैं कि कर्मणि प्रयोग के भी भेद हैं, यानी कर्मणि प्रयोग के भेद कितने हैं? तो वाच्य के आधार पर कर्मणि प्रयोग के दो भेद हैं, कर्तरीवाच्य कर्मणि प्रयोग, कर्मवाच्य कर्मणि प्रयोग। तो अब पहले कर्तरीवाच्य कर्मणि प्रयोग, यानी कर्ता भी है कर्म भी है उसके हिसाब से, यानी कर्तरीवाच्य कर्मणि प्रयोग की परिभाषा क्या है? जब क्रिया तो कर्तरीवाच्य की हो, क्रिया किसकी होती है? तो कर्तरीवाच्य की, यानी कर्तावाच्य की, किंतु उसके लिंग, वचन तथा पुरुष कर्म के अनुसार हो। लेकिन लिंग, वचन, पुरुष किसके अनुसार होता है? कर्म के अनुसार, उसे कर्तरीवाच्य कर्मणि प्रयोग कहते हैं। उदाहरण के तौर पर राम ने पत्र लिखा, पूनम ने चित्रहार देखा, ये दोनों उदाहरण कर्तरीवाच्य के हैं, परंतु क्रिया क्या है? कर्म के अनुसार है। इन वाक्यों में देखने की क्रिया और लिखने की क्रिया चित्रहार, लिखने की क्रिया और चित्रहार देखने की क्रिया और पत्र जो है क्या है? चित्रहार कर्म है, पत्र भी कर्म है। किसके अनुसार हो रहा है? तो कर्म के अनुसार यह उदाहरण व्यक्त किया गया है। इसलिए यह परिभाषा जो है, यह उदाहरण जो है किसका है? कर्तरीवाच्य कर्मणि प्रयोग का है। आइए अब चलते हैं कर्मवाच्य कर्मणि प्रयोग के बारे में जानें। जब क्रिया कर्मवाच्य की हो और उसके लिंग, वचन और पुरुष, क्रिया किसके होंगे? तो कर्मवाच्य की होगी, लेकिन उसके लिंग, वचन और पुरुष किसके हिसाब से होगा? कर्म के अनुसार होगा। उदाहरण के स्वरूप, लड़कों से प्रार्थना की गई, लड़कों से प्रार्थना की गई, कृष्ण से कंस को मारा गया। इस दोनों उदाहरण में प्रार्थना करने की क्रिया और मारने की क्रिया कर्म के अनुसार है, क्योंकि आगे चलिए हम समझ लें, क्योंकि प्रार्थना करने का कर्म लड़कों के द्वारा होता है और कृष्ण को मारने का कर्म, कंस को मारने का कर्म जो है कृष्ण के द्वारा होता है। इसलिए उदाहरण जो है कर्मवाच्य कर्मणि का है। अब चलिए लास्ट में जब हम लोग पढ़े थे कर्तरी प्रयोग, भावे प्रयोग, कर्मणि प्रयोग, अब भावे प्रयोग की परिभाषा को जाने। जब क्रिया के लिंग, पुरुष तथा वचन न तो कर्ता के अनुसार हो और न ही कर्म के अनुसार, यानी लिंग वचन पुरुष जो होगा न तो कर्ता के अनुसार होता है और न ही कर्म के अनुसार, तो होता किसके अनुसार है? किंतु क्रिया हमेशा अन्य पुरुष पुल्लिंग एक वचन में हो तो उसे भावे प्रयोग कहते हैं। यानी क्रिया, जब क्रिया के लिंग वचन पुरुष वचन आदि जो है किसके अनुसार नहीं होगा? कर्ता के अनुसार नहीं होगा, कर्म के अनुसार नहीं होगा, किसके अनुसार होगा? ये तीनों चीज भावे के अनुसार, यानी भावे प्रयोग के हिसाब से होता है, उसे भावे प्रयोग कहते हैं। आइए अब चलते हैं, भावे प्रयोग के भी भेद हैं, तो भावे प्रयोग के वाच्य के आधार पर इसके तीन भेद हैं। कर्तरी वाच्य भावे प्रयोग, कर्मवाच्य भावे प्रयोग, भाववाच्य भावे प्रयोग। अब है कर्तरी वाच्य भावे प्रयोग की परिभाषा जाने, जिसमें क्रिया तो कर्तरी वाच्य की हो किंतु उसके लिंग वचन तथा पुरुष कर्ता के अनुसार न हो तो इसमें कर्ता का विभक्ति चिन्ह, तो कर्ता का विभक्ति चिन्ह क्या होता है? ने, तथा कर्म का विभक्ति चिन्ह को लगाना आवश्यक होता है। हम लोग जानते हैं कर्ता ने, कर्म को, करण से, ये जो चिन्ह है विभक्ति का चिन्ह, इस हिसाब से तो वही कह रहा है क्या कि उसके लिंग वचन तथा पुरुष कर्ता के अनुसार ना हो तो इसमें कर्ता का विभक्ति किस, कर्ता का विभक्ति चिन्ह ने तथा कर्म का विभक्ति चिन्ह को लगाना आवश्यक होता है। अब आइए उदाहरण से समझ लें।
लड़के ने, तो लड़का तो करता है, तो कर, कर्ता का ने चिन्ह, विभक्ति चिन्ह क्या है? ने है। और कर्म का विभक्ति चिन्ह क्या है? को है। तो सेब कर्म है, खाने का क्रिया है, तो लड़के ने सेब को खाया, तो दोनों विभक्ति का यूज किया गया, ने और को। सीता ने दूध को पिया, इस दोनों उदाहरण में क्या है? कर्ता का चिन्ह ने तथा कर्म का चिन्ह को का प्रयोग है, जो कर्तरीवाच्य भावे को दर्शाता है। आइए अब चलते हैं कर्मवाच्य भावे प्रयोग की परिभाषा के जाने, जिसमें क्रिया तो कर्म की हो, क्रिया किसकी होती है? कर्म के अनुसार, उसकी लिंग, वचन और पुरुष ना तो कर्म के अनुसार हो तथा ना कर्ता के अनुसार, यानी कर्ता लुप्त होता है, यानी करने वाला जो होता है वह प्रदर्शित नहीं होता है, मालूम नहीं होता है कि कौन है, किंतु कर्म के साथ विभक्ति चिन्ह को लगाना आवश्यक होता है, उसे कर्मवाच्य भावी कहते हैं। उदाहरण स्वरूप, लड़के को मार दिया जाएगा। अब लड़के को कौन मारेगा, यह कर्ता स्पष्ट यहाँ नहीं दिख रहा है। पत्थर को फेंक दिया जाएगा, किसी के द्वारा फेंका जाएगा तभी तो फेंकेगा, इसलिए फेंकने वाला जो कर्ता है वह यहाँ स्पष्ट नहीं दिख रहा है। तो दोनों उदाहरण में कर्ता का लोप है, पर कर्म का विभक्ति चिन्ह को लगा है, जैसे कि पत्थर को, लड़के को, तो किसका चिन्ह लगा है? कर्ता का विभक्ति चिन्ह लगा है और कर्ता लोप है, पर कर्म का विभक्ति चिन्ह को लगा है, इसलिए यह उदाहरण जो है कर्मवाच्य भावे प्रयोग का है। आइए अब चलते हैं भाववाच्य के बाद भाव, भाववाच्य भावे प्रयोग को जाने। जब क्रिया तो भाववाच्य की हो तथा एक वचन पुल्लिंग और अन्य पुरुष में हो तो कर्ता कारक ने का करण कारक से का प्रयोग होता है। यानी कर्ता कारक के ने के जगह पे किसका प्रयोग होता है? तो करण कारक से का प्रयोग होता है, यानी विभक्ति का चिन्ह लगाया जाता है। उदाहरण के तौर पर अब यहां मैं समझाने के लिए लिखा हूं मोहन से, पर अभी मोहन से को छोड़ दीजिए। अब उठा नहीं जाता, हमसे अब खाया नहीं जाता, या फिर अब खाया नहीं जाता, अब उठा नहीं जाता। इसमें जो है कर्ता जो है, मान लीजिए कर्ता को अगर हटा देते हैं तो अब उठा नहीं जाता, अब खाया नहीं जाता, तो इसमें कर्ता जो है, कर्ता के द्वारा क्या है, उठा नहीं जा रहा है, लेकिन कर्ता के द्वारा खाया नहीं जा रहा है। लेकिन जब कर्ता का प्रयोग करते हैं तो क्या होता है, तो कर्ता यहाँ मोहन हो जाता है, मोहन से अब उठा नहीं जाता, हमसे अब खाया नहीं जाता।
इस दोनों उदाहरण में कर्ता की विभक्ति ने का प्रयोग न होकर, यानी कर्ता ने यानी मोहन ने या नहीं लगा, क्या लगा? मोहन से। तो क्योंकि मोहन तो कर्ता है तो कर्ता के कर्ता के आगे चिन्ह ने लगना चाहिए था, लेकिन ने का चिन्ह का प्रयोग नहीं हुआ है। किसका हुआ है? मोहन से, हम से। यानी उदाहरण में कर्ता की विभक्ति ने का प्रयोग न होकर करण विभक्ति का चिन्ह हुआ है से, तो मोहन से, हम से विभक्ति का प्रयोग हो रहा है, इसलिए यह उदाहरण जो है भाववाच्य भावी प्रयोग का है। तो बच्चों आपको समझ में वाच्य आ गई होगी। धन्यवाद।